नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Format Painter के बारे में, ठीक है। और ये भी Format Painter का मैं जो है आज जो है मैं दो टू टाइप से बताऊंगा और इसका किस तरह से यूज करता है, इसका शॉर्टकट्स भी मैं बना के दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं देखता हूँ Format Painter होता क्या है, इसका यूज कहाँ होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास कुछ फॉर्मेट है और इसका मैं कुछ फॉर्मेट चेंज कर दे रहा हूँ, ठीक है। सपोज इसका मैं हाइट चेंज कर दिया, ओके। इसमें कुछ कलर दे दिया, अंडरलाइन दे दिया, ठीक है। सपोज इसको बोल्ड कर दिया, ठीक है। इतना करने के बाद इसके अंदर जो आप फिल कर दीजिए, कुछ कलर भी फिल कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ अलग दिख रहा है, सभी फॉर्मेट से अगर तुलना किया तो इसका फॉर्मेट कुछ अलग है। सबसे पहला क्या तरीका है Format Painter यूज करने का, सपोज मैं यही आ, सेम फॉर्मेट इसमें भी डालना चाहता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ। क्या करता हूँ, सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आप क्लिक, क्लिक करते हो Format Painter पे और आप जिसको भी सेलेक्ट करना सेम फॉर्मेट में उस पर जस्ट क्लिक कर देते हो, तो ये जो रो है आपका सेम फॉर्मेट बन गया। अगर अभी दूसरे को करना था आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। सिर्फ वन टाइम था। फिर से अगर इसको भी करना है सेम फॉर्मेट, आप इस पर क्लिक करो, यहाँ पे Format Painter पे क्लिक करो। क्लिक करने में किसको चाहिए, वन टाइम आप सेलेक्ट, पूरे को करना है तो पूरे को, ये दोनों को करना है तो मैं दोनों को सेलेक्ट करूंगा, बस हो गया। वन टाइम ओनली कर सकते हो। ये था Format Painter, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है, देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, दूसरा तरीका बताने से पहले मैं इसको कंट्रोल जेड कर ले रहा हूँ ताकि सभी जो है आपका ओरिजिनल फॉर्मेट में चले जाए, ओके। तो अभी जो है दूसरा तरीका क्या है, जैसे कि मुझे अगर इसको क्लिक किया और ये Format Painter पे आप क्या करो, डबल क्लिक करो। कितना time, one click, double click. जैसे डबल क्लिक करेंगे तो आप इसको सेलेक्ट किया, फिर किसको किसको करना, इसको भी सेलेक्ट कर सकते हो, फिर किसको करना, इसको भी कर सकते हो। तो मतलब क्या था कि आप जिसको भी कर रहे हो आपको क्या करना था, अगर यहाँ पे आप जो है ये किस इस फॉर्मेट में चाहिए तो यहाँ पे जाके डबल क्लिक करना। कितना करना है, डबल क्लिक। जैसे डबल क्लिक करोगे तो आपका जो है ये हमेशा के लिए जब तक एस्केप नहीं करते हो सभी फॉर्मेट जहाँ भी क्लिक करो ऑटोमेटिक जो है आपका ये फॉर्मेट सेम फॉर्मेट लेता रहेगा, ठीक है। उसके बाद एस्केप कर दो तो ये हट जाएगा, ओके। ये था दूसरा तरीका। और क्या है, मैं अब मेथड बता रहा हूँ F4 की मदद से बताता हूँ, ठीक है। F4 के मदद से हम लोग किस तरह से Format Painter करेंगे, ठीक है। अभी जैसे कि सभी जो है सेम फॉर्मेट में है, सेम फॉर्मेट में अभी क्या किया मैं, इसको थोड़ा सा आ, कलर दे दिया, ठीक है। कलर देने के बाद इसको आप बोल्ड कर दीजिए, ओके। बोल्ड करने के बाद आप जो है लाइन दे दीजिए, ओके। अभी क्या करना है, F4 के मदद से जो हम लोग इसको Format Painter करेंगे, ठीक है। तो अभी देखिए क्या हो रहा, जैसे कि यहाँ पे कुछ भी लाइन नहीं, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और प्रेस कर रहा हूँ F4। क्या प्रेस कर रहा हूँ, क्या प्रेस किया मैंने, अभी यहाँ पे रख के F4 प्रेस किया। ओके, जैसे F4 प्रेस किया, आपको सेम फॉर्मेट में चाहिए, आप यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ प्रेस कीजिए F4। तो देखिए क्या हो, कुछ मतलब नहीं रहा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कुछ आ, कलर देना था, यहाँ पे F4 प्रेस किया तो आप यहाँ पे अगर क्लिक कर रहे हो, F4 प्रेस कर रहे हो तो क्या हो गया, सिर्फ लाइन जो है आ रहा है यहाँ पे। ओके, सिर्फ क्या हो रहा है, लाइन आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे एक अंडरलाइन डाल दिया, सेम फॉर्मेट है, यहाँ पे मैं अंडरलाइन डाल दिया, डाल दिया हूँ। ओके, अभी यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक करने के बाद आप प्रेस करो F4, F4 प्रेस किया और यहाँ इसके नीचे F4, देखिए क्या हो रहा है, सेम फॉर्मेट में जो लास्ट जो है लाइन है वो आ रहा है, बाकी ये बाकी सभी कुछ नहीं हो रहा है। मतलब क्या हो रहा है कि आपका जो है सेम फॉर्मेट नहीं आ रहा। तो इस टाइप के फॉर्मेट को बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, F4 के मदद से किस तरह से मैं फॉर्मेट बनाऊंगा, ठीक है। तो F4 के के मदद से मैं फॉर्मेट बता बनाना चाहता हूँ। Format Painter में F4 के प्रेस करने से किस तरह से काम करेगा। अगर सपोज ये मैं इसको क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और फॉर्मेट सेल में जाऊँगा, ठीक है। फॉर्मेट सेल में जाने के बाद आप इसका कलर चेंज कर दो, जो भी कलर चाहिए आप चेंज कर दो, बॉर्डर जैसा भी चाहिए कर दीजिए, ठीक है। और क्या है इसका फ्रंट, फ्रंट में आप जो है इसको कुछ फ्रंट चेंज करना चाहते हैं, फ्रंट दे दीजिए, ओके। और मैं इसको ओके कर दे रहा हूँ। अभी देखिए क्या हो गया, यहाँ पे रेड कलर में है और ज़्यादा है, इसी फॉर्मेट में सभी को होना। अभी क्या किया, इसका जो फॉर्मेट था मैं सेल में जाके चेंज किया हूँ, ठीक है। अभी देखिए मैं इस पे क्लिक करूंगा और F4 प्रेस करूंगा। F4 क्या करना है, प्रेस, इसको सेलेक्ट करके F4 प्रेस करेंगे। F4 प्रेस किया, ओके। प्रेस होने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, F4 प्रेस कीजिए, देखिए पूरा जैसा ये फॉर्मेट है सेम फॉर्मेट में यहाँ भी आ गया। इसको भी चाहिए सेम फॉर्मेट, आप F4 प्रेस करो, ठीक है। आप जैसा भी प्रेस करोगे F4 वैसा ही यहाँ पे जो है सभी में आएगा, ओके। तो जो भी फॉर्मेट है आपका, ठीक है, जैसा भी फॉर्मेट आप क्लिक करेंगे, ठीक है, आ, उसके अनुसार यहाँ फॉर्मेट अगर क्लिक किए जैसा आ रहा है सेम फॉर्मेट में जो आपका जो है F4 अगर प्रेस करते जाएंगे तो आपका जो है सेम फॉर्मेट आता जाएगा। तो हमने क्या देखा, अगर आप जो है अगर इसको सेल के रूप में लेके, ठीक है, फॉर्मेट सेल में जाके सेटिंग करते हो, ठीक है, अगर आप इसको फॉर्मेट सेल में जो है, अब जो भी सेल है फॉर्मेट सेल में जाके अगर आप सेटिंग करते हो तो वहाँ पे जो है F4 जो है आपका पूरा पूरा डेटा जो है लेता है, ठीक है। अगर वहीं पे आप जो है इसको क्या बोलते हैं, अगर इस तरह से सेट करेंगे बिना फॉर्मेट सेल का, यहाँ पे अगर इस टाइप से अगर सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपका क्या होता है पूरा का पूरा जैसा यहाँ पे आप सेट किए हो सेम वे जो है यहाँ भी आपका आ रहा है, ठीक है। तो अगर देखिए यहाँ भी आ रहा, अगर इस पे क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ भी आ रहा है F4, मतलब ये फॉर्मेट जैसा है सेम फॉर्मेट जो है यहाँ पे आ रहा है।
ओके, तो आपका जो है F4 का जो है Format Painter जो है F4 प्रेस करने से सभी जगह काम कर रहा है। देखिए अभी प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ F4 तो काम कर रहा है, यहाँ देखिए प्रेस कर रहा हूँ काम, ये इसमें भी काम कर रहा है। तो जहाँ जहाँ आप प्रेस कर रहे हैं F4 सब जगह काम आता है और सेम फॉर्मेट Format Painter का शॉर्टकट बन के आता है F4। लेकिन वहीं पे अगर आप जो है इसका जो है सेटिंग अगर आप यहाँ से करते हो, ठीक है, आ, क्या बोल रहे हैं, मतलब कि इस पॉइंट से लेके सेटिंग, जैसे यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मैंने कुछ इसको कितना कर दिया, ट्वेंटी फाइव कर दिया, ठीक है, और देखिए यहाँ पे 25 किया तो यहाँ पे अगर F4 आप प्रेस करोगे तो देखो क्या होता है, यहाँ पे कुछ नहीं काम कर रहा है। मतलब क्या हो गया, यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे कुछ काम ही नहीं कर रहा है। मतलब ये क्या होता है कि लास्ट डिजिट, जैसे यहाँ पे कुछ ये दे दिया हूँ, मतलब कि अंडरलाइन दे दिया, अंडरलाइन देके F4 प्रेस करूंगा तो इसमें भी करूंगा प्रेस तो देखिए क्या होगा, सिर्फ अंडरलाइन आया है। लास्ट जो सिलेक्शन है वही काम करेगा F4 से। लेकिन आप जब सेल्स सेटिंग करके करते हैं उसका शॉर्टकट आपको जनरेट हो जाता है Format Painter का, जो कि F4 से काम करता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा F4 से किस तरह से Format Painter को सोर्स जनरेट करते हैं शॉर्टकट कट। अगर कुछ डाउट रहा आप वीडियो फिर से देखिए, ठीक है, और कुछ भी और भी डाउट रहा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।